एक पिता, बाप, फादर, नाम, फजल मुहम्मद, बहुत सारी पत्निया थी, फजल, पंजाब के एक जमीनदार, काफी पत्नियों में एक थी सरदारी बेगम, इनसे एक बेटा हुआ, जिसका नाम रखा गया, अब्दुल है, अब्दुल है की माँ और अब्दुल है के बाप के बीच में कभी भी बनी नहीं, जगड़ा चलता रहा, अनबन होती रही, बच्चे को ये अब्दुल है नाम का जो बच्चा था, इसको बच्चपन से ही अभावों का शिकार होना पड़ा, बाप का प्यार नहीं मिला, और बाप ने जान बूज कर बच्चे का नाम अब्दुल है रखा, क्योंकि इस जमिंदार फजल मुहम्मद का एक कट्टर जानी दुश्मन था, उसका भी नाम था अब्दुल है, फजल मुहम्मद के मन में अब्दुल है नाम के प्रती इतनी नफरत और हिकारत थी, कि कोई वक्ती इस सीमा तक चला जाएगा, कि उस नफरत और हिकारत को सामने ला सके और गाली दे सके, इसलिए कोई अपने बेटे का नाम दुश्मन के नाम पे रख लेगा, मुकदमे बाजी भी हुई और इस बच्चे ने अब्दुल है नाम का जो बच्चा था, उसने कोट में अपने वालिद के खिलाफ गवाही दे दी, इस बात से मुकदमे से बाप तिल मिला गया, और कहते हैं कि इस बच्चे को मरवाने के लिए गुंडे भी बेजे, मां से, मा भी बच गई और बेटा भी बच गया, इस वाके से मालम होता है कि किस अभाओ, किस पीड़ा, किन मुसीबतों से, इस बच्चे ने अपने जिन्दगी के शुरुआत की, किस तरह छोटी सी उमर में दुखों के साथ अपनी जिन्दगी को जिया, इतने अभाओ, इतनी पीड़ां, इतनी तकलीफें देखी, गहरे रिष्टे को तूटते देखा, जिन्दगी को इतने करीब से देखने के बाद ही, अब्दुलहई एक दिन बन बैठा, साहिर लुद्यानवी, बात चलिए 1964 की, तो साहिर लुद्यानवी की एक फिल्म चित्र लेखा, मैं यहाँ पर भी बता दूँ के साहिर लुद्यानवी की जो फादर थे, वो अंग्रेजों के पिठ्ठू हुआ करते थे, उस जमाने में हिंदुस्तान के जो जमिंदार थे, अंग्रेजों की गुड लिस्ट में रहना चाहते थे, उनकी चमचागिरी करते थे, उनके साइकोफेंट्स हो जाते थे, यह वजह से भी बालक साहिर के मन में यह था कि फादर जो हैं उनके वो अंग्रेजों के खुलाम हैं, और इस बच्चे के मन में अपनी मादरे वतन के लिए, अपनी मातर भूमी के लिए, अपनी भारत माता के लिए कहीं न कहीं एक जोश था, सेवा करना चाहता था, दास्ता की बेडियों से आजात करवाना चाहता था, भारत माता को, तो 1964 में एक फिल्म आई थी, केदार शर्मा ने डिरेक्ट किया था, चित्रलेखा नॉविल पर आधारित थी, चित्रलेखा नॉविल को लिखा था भगवती चरण वर्मा ने, इसी टाइटल को रेकर 1941 में भी एक फिल्म बनी थी, और इस फिल्म को भी डिरेक्ट किया था केद लुद्यान ने